दोस्ता इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने Realme phone में record किये हुए सभी voice को एक click में कैसे delete कर सकते हैं तो friends ये जानने के लिए आप इस वीडियो को सुरू से last तक देखेगा और वीडियो पसंद आएगा तो like करिएगा और channel को जरूर subscribe करिएगा चलिए friends वीडियो स्टार्ट करते हैं friends उसके लिए आपको Realme apps में आ जाना है friends apps में आने के बाद आपको ये recorder वाला application ढूंड लेना है और आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद friends आपके सामने यहाँ पर वो सारे recording आ जाएंगे जो आपने record कर रखा होगा तो friends अगर आपको इस पर click करना होगा और उसके लिए आपको यहाँ डिलेट recording पर click कर देना है तो friends इस तरीके से आपको किसी एक recording को delete कर सकते हैं लेकिन friends अगर आपको सारे voice recording को delete करना है तो friends उसके लिए आपको यहाँ ऊपर side कोने में option मिल जाता है edit का तो friends आपको इस पर click करना है इस पर click करने के बाद friends आपको यहाँ option मिल जाएगा select all का तो फ्रेंट्स आपको इस पर click करना होगा, उसकी वाद फ्रेंट्स आपके सामने नीचे यहाँ यह delete बाला box आ जाएगा, तो फ्रेंट्स आपको इस पर click करना होगा, उसकी वाद फ्रेंट्स आपको यहाँ delete all recording पर click करेंगे, उसकी वाद फ्रेंट्स आपको यहाँ से अपने mobile का lock pattern को draw कर लेना है चलिए friends मैं अपने pattern यहां से draw कर लेता हूँ friends आप जैसे ही pattern को draw कर लेंगे उसके बाद आपका सारा recording डिलेट हो जाएगा तो friends इस तरीके से आप अपने real me phone में सारे voice recordings को डिलेट कर सकते हैं तो friends उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा friends वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा चैनल पर पहली वार आए हैं तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लिजेगा चलिए friends मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय यू टेक क्यार